हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। चलिए आज के डिस्कशन क्लास में हम लोग यहाँ पे chapter two electrician hand tools के जो क्वेश्चन आंसर है उसको यहाँ पे करने वाले हैं। कंप्लीट क्वेश्चन आंसर यहाँ पे करेंगे। लगभग 140 क्वेश्चन के आसपास इस चैप्टर से हम उठाए हैं, जो कि विभिन्न परीक्षाओं में आपसे पूछा गया है। आपका ये प्रश्न जितने भी हम करा रहे हैं वो विभिन्न परीक्षाओं में पूछा गया है आपसे, ठीक है। तो आप लोग क्या कीजिएगा, आप लोग हर क्वेश्चन के साथ साथ आप कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट भी करते चलिएगा, जिससे आपकी प्रैक्टिस शानदार होती चली जाए। आप ये मत समझिएगा केवल रिकॉर्डेड वीडियो है, आप जो है इसको लाइव वीडियो की तरह लीजिएगा, तभी जाकर के आपका यहाँ पे हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट आप इस चैप्टर को अपने अंदर गेन कर पाइएगा। ज़रूरी नहीं है कि आप केवल वीडियो देख रहे हैं, ज़रूरी यह है कि आप उस वीडियो से कितना सीख रहे हैं, ठीक है। मायने ये रखता है कि आप उस वीडियो से आप अपने अंदर कितना सीख रहे हैं, ठीक है। वीडियो देखने के तौर पे तो आप केवल वीडियो देख लीजिएगा, लेकिन ज़रूरी है कि आप कितना उसे सीख रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देर के। तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ पे हम लेने वाले हैं, ध्यान से सुनिएगा। एक एक क्वेश्चन आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, इसीलिए लेते चलिएगा। और आप एक एक क्वेश्चन का कमेंट बॉक्स में कमेंट जवाब देते चलिएगा। हो सके तो आप वीडियो को रोक करके अगर आपको जवाब पता है तो जवाब देने का प्रयास कीजिएगा, जिससे आपको जो है ना सी बी टी टू में जो ट्रेड का एग्जाम होता है उसमें आप यहाँ पर अच्छे से महारत हासिल कर सकें और उस समय आपको क्वेश्चन का आंसर देने में कोई भी परेशानी का सामना ना करना पड़े। ओके, चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने कुछ यूँ दिखा हुआ है, लिखा हुआ है कि स्टील रूप किसके धातु से बनी होती है। बताइए स्टील रूप किससे बनी होती है, आपको जवाब देना है। एक एक क्वेश्चन का आपको यहाँ पे जवाब देना होगा, तभी जाके आपकी तैयारी जो है बूस्ट हो पाएगी। अगर आप इस क्वेश्चन को ऐसे केवल सुन करके छोड़ देते हैं तो कम इफेक्टेड होगा, लेकिन जब आप उसका जवाब दे देते हैं तो आपके जा मतलब आपके अंदर वो क्वेश्चन का आंसर चला जाए, मतलब वो क्वेश्चन चला जाएगा। जब आपके अंदर वो क्वेश्चन चला जाएगा तो आपको एग्जाम में इस तरीके का क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप जो है इसे छोड़ कर नहीं आइएगा, ठीक है। पहले क्वेश्चन का आंसर देखिए क्या हो जाएगा। तो स्टील रूप में कौन सी धातु की बनी होती है, तो स्टेनलेस स्टील होती है। कौन सी होती है? स्टेनलेस स्टील की कोई भी धातु बनाई जाती है, ठीक है। किसकी बनाई जाएगी? तो स्टेनलेस स्टील की बनाई जाएगी, ठीक है। इस चैप्टर में हम टोटल 125 क्वेश्चन को करने वाले हैं, ये ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि ट्राई स्क्वायर का प्रयोग जॉब को चौक करने के लिए किया जाता है। कितना एंगल पे ट्राई स्क्वायर ट्राई स्क्वायर का आप यूज करते हैं? तो ट्राई स्क्वायर का आप यूज करते हैं 90 डिग्री के एंगल पे। कितना एंगल पे? 90 डिग्री का। अगर आप सुनते भी चलेगा तो भी आपके लिए फायदेमंद है। अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ हम टेलीग्राम पे दे दिए हैं, पीडीएफ जाकर टेलीग्राम से डाउनलोड कर लीजिए। ओके, चलिए, रेत की रेतियाँ किस धातु की बनी होती है? जो रेतियाँ पिजाने का काम करती है वो किसकी बनी होती है आपको बताना है। बताइए, कास्ट आयरन की, रॉट आयरन की, निकल निकल स्टील की या हाई कार्बन स्टील की? तो वो बनी होती है हाई कार्बन स्टील की बनी होती है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, चूड़ी काटते समय डाई को आधा चक्कर पीछे घुमाने से क्या होता है? बताइए, चूड़ी काटते समय अगर डाई को आधा चक्कर आप पीछे घुमाइएगा तो उससे क्या होगा? आपकी जो है चिप टूट जाएगी। क्या हो जाएगी? ऑप्शन नंबर बी, उस आपकी जो चिप क्या हो जाएगी?
टूट जाएगी, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है। अगला देखिए, ये सब भेल गेल सेल रेल सब में पूछा है, एलपी टेक्नीशियन और पी पी एस यू में पूछा गया है। देखिए अगला क्वेश्चन आपके सामने पांचवा क्वेश्चन है, सपाट ठंडी जो छेनी किस प्रकार के कार्यों में उपयुक्त नहीं होती है। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे नेगेटिव साइन है तो बताना है, तीन पर तीन प्रकार से यूज होगा लेकिन चौथे प्रकार है जो उससे यूज नहीं होगा, बताइए कौन सा होगा। तो देखिए सपाट ठंडी छेनी जो होता है कार्य कार्य वस्तु के कोनों को वर्गाकार करने में यूज नहीं होती, उपयुक्त नहीं होती है, ठीक है। बाकी सभी में होती है। बड़ी फ्लैट सतहों को धातु को काटने के लिए मतलब हटाने से, कास्टिंग के अतिरिक्त धातु को हटाने के लिए, वेल्डेज जोड़ों की अतिरिक्त धातु को हटाने के लिए, इस सब में करते हैं, लेकिन वर्गाकार बनाने में नहीं करते। सब में हटाने में कर रहे, एक बनाने में। तो आप ऑप्शन पढ़ के भी अगर आप पहली बार पढ़ रहे हैं तो भी आप जवाब इसे दे सकते हैं। अगला, इंसुलेटेड कॉम्बिनेशन प्लायर के लिए सावधानी रखेंगे कि उसे क्या चीज़ नहीं करना चाहिए। कॉम्बिनेशन प्लायर का आप ये मतलब किस चीज़ में प्रयोग नहीं कीजिएगा, आप यहाँ पे ध्यान दीजिए। तो देखिए सबसे पहले तो हथौड़े के रूप में आपको नहीं प्रयोग करना है और ऊंचे स्थान से कभी नहीं फेंकना है, नहीं तो वो ख़राब हो जाएगी, ठीक है। कॉम्बिनेशन प्लायर और समय समय पर तेल लगाना है, इसमें समय समय पर तेल नहीं लगाना होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपको सभी काम नहीं करने, यानी सावधानी रखना है आपको, ठीक है, इस सब चीज़ों से। अगला है सात नंबर प्रश्न आपके सामने यहाँ पे ये दिया हुआ है कि फेज टेस्टर को प्रयोग में लेते समय क्या सावधानी रखनी चाहिए। तो 500 वोल्टेज से अधिक की रेंज पर काम नहीं लेने आ, लेंगे, ठीक है। तो सही बात कह रहा है कि 500 से अधिक पर काम नहीं लेना है आपको। इंसुलेशन चेक करना है, जो उस पर इंसुलेशन लगाया गया उसको चेक कर लीजिए, और चेक करते समय धातु की क्लिप पर उंगली रखेंगे तब जाके अर्थ संपर्क में रहेंगे। तो सही है, सभी बात यहाँ पे सही बताया गया है। ऑप्शन नंबर क्या है, डी सही हो जाएगा। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, एट नंबर प्रश्न आपके सामने यहाँ पे है कि पेचकस का प्रयोग करते समय क्या सावधानी रखना है, बताइए। पेचकस का प्रयोग करते समय आपको पेंच के आकार के अनुसार पेचकस का चयन करना चाहिए, सही बात है। पेचकस की हैंडल जो है हत्थे पर हैमर से चोट नहीं मारना चाहिए, नहीं तो पेचकस आपकी टूट जाएगी। इसका प्रयोग चौरसी के स्थान पर नहीं करेंगे, सही बात है, आपको इसका प्रयोग चौरसी के स्थान पर नहीं करना है, यानी कि सभी यहाँ पे सही हो जाएगा, डी नंबर आपका यहाँ सही हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए, हैमर को काम में लेते समय क्या सावधानी रखनी है। तो जब आप हथौड़े का यूज करते हैं तो क्या सावधानी रखना है, देखिए सावधानी ये रखना है आपको कि वो हैमर जो होना चाहिए हैंडल के आखिरी छोर पर हाथ में पकड़ेंगे, तो कभी भी आपको हैंडल के आखिरी छोर को हाथ से नहीं पकड़ना चाहिए, मतलब हाथ से पकड़ना चाहिए, आपको सावधानी रखना है। क्या करना है, हैंडल के आखिरी छोर को हाथ से पकड़िएगा तो आपको वजन ज़्यादा नहीं लगाना पड़ेगा और हैमर ज़्यादा इफेक्टेड होगा, ठीक है। हैमर के पास से हैंडल को पकड़ेंगे नहीं, पास से नहीं पकड़ा जाता है, कभी भी हैंडल के छोर से उसको पकड़ा जाता है। ऑप्शन नंबर ए सही है। आगे देखिएगा कि हैंड ड्रिल मशीन के लिए क्या सावधानी रखना चाहिए। जो आप हैंड ड्रिल मशीन करते हैं मतलब उसका यूज करते हैं उसके लिए क्या सावधानी, तो देखिए ड्रिल बिट जॉ मुंह में अच्छी तरह से कस देंगे ताकि वो आपको यूज करते समय ढीला ना हो जाए। मशीन को चलाते समय हैंडल को सीधा दबाएंगे, टेढ़ा मत दबाएगा नहीं तो टूट जाएगा। धातु की चादर छेद करने से पहले सेंटर पंच का निशान लगाएंगे ताकि उसी जगह पे निशान हो, ये एश्योर हो सके। तो ऑप्शन नंबर डी यानी कि सभी सही हो जाएगा।
क्लियर। ग्यारह नंबर प्रश्न देखिए आप, चित्र में दिखाया गया विद्युत कार्यों में उपयोगी औजार कौन सा है बताना है आपको। देखिए ये जो औजार है कौन सा औजार है, तो ये कल बताए थे हम आपको, कल पढ़ाए भी थे आपको। ये उर्मिल औजार, क्रिम्पिंग, क्रिम्पिंग औजार है। कौन सी औजार है? क्रिम्पिंग औजार है, क्रिम्पिंग टूल्स इसे कहेंगे, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा, ठीक है। ये इस तरीके का हम पढ़ाए भी थे, क्रिम्पिंग टूल हो जाएगा। बताइए किसके अनुसार हथौड़े को वर्गीकृत किया गया है? केवल भार के अनुसार, हील के आकार और हैंडल की लंबाई के अनुसार, केवल भार और हैंडल की लंबाई के अनुसार, केवल ढांचे का आकार और भार के अनुसार। किसके द्वारा किया गया है? तो केवल ढांचे का आकार और भार के अनुसार किया गया है। आगे देखिए की वे कीवे को काटने के लिए किस छेनी का प्रयोग कीजिएगा? देखिए कीवे को काटने के लिए, तो जब कीवे को आप काटना होगा तो केम्प छेनी का प्रयोग कीजिएगा। हम छेनी के बारे में पढ़ा दिए थे, चार पांच प्रकार के छेनी के बारे में हम बताए थे, तो उसमें कीवे था एक केम्प छे, केप छेनी था, इसका प्रयोग करते हैं, ठीक है। आगे चलिए, पाइप के अंदर की ओर चूड़ी काटने के लिए किस औजार का आप लोग प्रयोग करना होगा? टैप का, ट्यूबिक कर्तक का, पाइप कर्तक का या डाई का, किसका प्रयोग करना होगा? तो आपको प्रयोग करना होगा टैप का प्रयोग करना होगा। किसका प्रयोग करना होगा? टैप का। चूड़ी काटने के लिए टैप का प्रयोग किया जाता है। अब देखिए ऑटोमेटिक बिजली की प्रेस का थर्मोस्टेट निम्नलिखित में से किसके अनुसार किया जाता है? देखिए तापमान के अनुसार, धारा के अनुसार, वोल्टेज के अनुसार या वेटेज के अनुसार, किसके द्वारा कीजिएगा? तो आपको करना पड़ेगा तापमान के अकॉर्डिंग करना पड़ेगा। अब देखिए अगला क्वेश्चन है, सुपर इनामेल तारों का गेज किसके द्वारा मापा जाता है? तो देखिए सुपर इनामेल तारों का गेज जो होता है ना, तार गेज द्वारा मापा जाता है, वायर गेज द्वारा मापा जाता है। आगे देखिए हाथों के रोधन को सामान्यतः किसके द्वारा हटाया जाता है? तो तार, हाथ बोल रहे हैं यहाँ पे, तार हो जाएगा ना, तार लिखा हुआ है, सॉरी। तारों के जो रोध इंसुलेशन को किसके द्वारा हटाएगा? तो उसके लिए आप तार स्ट्रिपर का यूज करते हैं। तार स्ट्रिपर के द्वारा आप तार के ऊपर के आ, किसको हटा लीजिएगा, इंसुलेशन को हटा लीजिएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि अगर टेनन सौ की दांत घिस जाए तो उसे तेज करने के लिए किसका यूज कीजिएगा, किस प्रकार के आप फाइल से घिसिएगा उसे, ठीक है। तो बताइए किस प्रकार के, तो उसे त्रिभुजाकार फाइल से घिसना पड़ेगा, ठीक है, रेती से घिसना पड़ेगा त्रिभुजाकार। अब बताइए लोहे की चादर को सीधा करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो लोहे की चादर को सीधा करने के लिए लोहे की चादर, मैलेट को जो है ना, मैलेट्स का यूज नहीं किया जाएगा यहाँ पे, ठीक है। लोहे की चादर, अच्छा लोहे की चादर है ना, तो लोहे की चादर में बहुत चीज़ आ जाती है, तो मैलेट का ही यूज किया जाएगा। आरी का तो यूज नहीं किया जाएगा, आरी काटने में। सपाट फाइल का भी यूज नहीं किया जाएगा, ड्रिलिंग ड्रिल नहीं किया जाएगा, आपका मैलेट हो जाएगा। यहाँ लोहे की चादर है, हाँ, तो वो सब लोहे में ही के श्रेणी में आ जाती है, इसलिए लोहे की चादर सही हो जाएगा। आगे देखिए आ, किसके लेपन के लिए बीट बैक स्ट्रेकर तकनीक का उपयोग होता है? तो किसके लिए होता है आपको यहाँ पे बताना है। तो वो होता है मोटाई के मापन के लिए। मोटाई के मापन के लिए बीट बैक स्ट्रेकर तकनीक का यूज किया जाता है। किसके लिए? मोटाई के मापन के लिए किया जाता है। आगे देखिए अगला क्वेश्चन है, बेंच वाइस का आकार व्यक्त किया जाता है। बेंच वाइस का आकार किसमें व्यक्त किया जाएगा? तो वो किया जाएगा जबड़ों की चौड़ाई से व्यक्त किया जाएगा। किससे? जबड़ों की चौड़ाई से। आगे देखिए डिवाइस का आकार व्यक्त किया जाता है। डिवाइस का आकार कैसे व्यक्त किया जाएगा? तो डिवाइस का आकार जो होता है चूल एवं बिंदु के बीच की दूरी से व्यक्त किया जाएगा। अब बताइए समानांतर बॉक्स का उपयोग किया जाता है। समानांतर बॉक्स का उपयोग क्यों किया जाता है? देखिए ध्यान से, ऑप्शन कुछ यूँ दिया हुआ है, चिंपिंग के समय जॉब जॉब को सहारा देने के लिए, ठीक है, और हेक्सा से काटते समय जॉब को सहारा देने के लिए, ड्रिलिंग के समय जॉब को सहारा देने के लिए, उपरोक्त तीनों संक्रियाओं में जॉब को सहारा देने के लिए। कब करते हैं तो आपको उपरोक्त तीनों क्रियाएं में आपको क्या करते हैं, समानांतर बॉक्स का उपयोग करते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ओके, ड्रिलिंग, कटिंग और आदि संक्रियाओं में शीतक का प्रयोग क्यों किया जाता है? देखिए शीतक का प्रयोग क्यों कीजिएगा, क्योंकि कटिंग टूल्स और जॉब को ठंडा रखने के लिए, शीतक मतलब यहाँ पे शीतल कोई पदार्थ ठंडा करने के लिए मेनली, तो वहाँ पे आप कूलेंट का प्रयोग कर सकते हैं, पानी का प्रयोग कर सकते हैं ठंडा रखने के लिए, ताकि वो ख़राब जल्दी ना हो, टूटे ना। गर्म होकर के कोई भी लोहा जो है ना, लोहे से बनी धातु क्या हो जाती है, लचीली हो जाती है और वो टूट जाती है। किसी भी छिद्रक में चूड़ी काटने के लिए टैप दक्षिणवर्त दिशा में घुमाने के बाद आधा चक्कर जो है वामवर्त दिशा में घुमाया जाता है, जिससे कि क्या होगा, जिससे आपका धातु के चिप्स क्या हो जाएंगे, टूट जाएंगे। जब आधा यहाँ पे क्लॉकवाइज घुमा दीजिएगा और फिर आधा चक्कर वामवर्त दिशा में घुमाएगा तो वो धातु का जो चिप होता है ना, चिप्स टूट जाएगा। आगे देखिए, हथौड़े का वर्गीकरण किस प्रकार किया गया है बताइए। हथौड़े का जो वर्गीकरण है वो पिन के आधार पर, तौल के आधार पर किया गया है, ना कि फेस के आधार पर और तौल के आधार पर। वो पिन हथौड़े का कैसा है, आगे वाला जो मुंह होता है उसे पिन कहते हैं, ठीक है। तो पिन के आकार और तौल के आधार पर किया गया है। आगे देखिए, आई के आधार पर भी नहीं किया गया है, ठीक है। आई होल जो होता है छेद वाला, वो बीच में जो डंटी लगा रहता है उसको आई होल कहते हैं। अब बताइए, हेक्सा ब्लेड की लंबाई नापी जाती है, मतलब हेक्सा ब्लेड की लंबाई नापी जाती है, कैसे नापी जाती है बताना है आपको, ठीक है। तो वो दोनों पिन जो होल्स के केंद्रों के बीच की दूरी से हेक्सा ब्लेड की लंबाई नापी जाती है। जो दोनों पिन का होल होता है ना, जिस पर वो क्लिप जो है, मतलब वो रेती पत्ती को डाल करके टाइट किया जाता है, वहाँ से नापी जाएगी। अब बताइए, फाइल की लंबाई नापी जाती है, फाइल की लंबाई किससे नापिएगा, तो फाइल की लंबाई जो है पॉइंट से हिल तक नापते हैं। कहाँ से, पॉइंट से हिल तक। अब चीजल निर्माण में प्रयुक्त होता है, कौन सा निर्माण में, देखिए सभी प्रकार के धातु में मोटा मोटी किसका प्रयोग किया जाता है, तो हाई कार्बन स्टील का प्रयोग किया जाता है। किसका, हाई कार्बन स्टील का। हाई स्पीड का नहीं, स्पीड से कोई लेना देना नहीं है, कास्ट से कोई लेना देना नहीं है, कार्बाइड से नहीं, तो हाई कार्बन स्टील का उपयोग आप लोग करिएगा। ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा। उपयोग के पश्चात रेती तथा हेक्सा सौ को क्या होना चाहिए, देखिए उपयोग के पश्चात रेती तथा हेक्सा सौ को ब्रश से साफ करना चाहिए। किससे साफ कर दीजिएगा, ब्रश से साफ कर दीजिएगा, ताकि उस पर जो जमा हुआ रहे, मतलब धातु की जो भी कण जमी हुई रहे वो सब अलग हो जाए। आगे देखिए, बरसात के दिनों में औजार को जंग से बचाने के लिए क्या करना चाहिए, तो उस पर क्या करना चाहिए, मोबिल ऑयल ग्रीस, यानी हल्का सा कुछ भी चीज़ आप उस पर लगा दीजिए, तो आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। मोबिल ऑयल ग्रीस के दांतों पर सेटिंग कर दीजिएगा, ठीक है, मतलब थोड़ा सा लगा दीजिएगा, महीन लेप लगा दीजिएगा। अब देखिए, हेक्सा ब्लेड तथा कॉर्पोरेट कॉर्पोरेटर जो है, कॉर्पोरेटर सौ ब्लेड दांतों के सेटिंग का मुख्य कारण क्या है, दांतों का सेटिंग क्यों करता है बताइए। तो वो कटिंग के समय घर्षण को कम करने के लिए दांतों की सेटिंग करना आवश्यक होता है। अब माइक्रोमीटर का प्रयोग करने से पूर्व क्या कर लेना चाहिए? देखिए जब माइक्रोमीटर का प्रयोग कीजिएगा ना तो उससे पूर्व आपको क्या कर लेना चाहिए, हाथों को भली प्रकार से साफ कर लेना चाहिए, माइक्रोमीटर की शून्य त्रुटि को समायोजित कर लेना चाहिए, माइक्रोमीटर को कपड़े से साफ कर लेना चाहिए। उपरोक्त में से तीनों सही हो जाएगा आपके लिए। आगे देखिए, स्पार्क प्लग आदि का एयर गैप नापने के लिए प्रयोग किया जाने वाला यंत्र कौन सा है, बताना है आप लोगों को, ठीक है। तो बताइए कौन सा हो जाएगा, तो फीजल गेज हो जाएगा। क्या हो जाएगा, स्पार्क प्लग एयर गैप नापने के लिए किसका उपयोग करते हैं, फीजल गेज का उपयोग करते हैं। आगे चलिए, छोटे तारों और केबल को जब वे टर्मिनल के बहुत समीप होते हैं काटने के लिए जिस टूल का प्रयोग किया जाता है वह क्या कहलाता है, बताइए क्या कहलाएगा वो, तो तिरछा काट प्लायर कहलाएगा। क्या कहलाएगा, तिरछा काट प्लायर कहलाएगा। अब देखिए, सर्किट से सुंडाकार सैंक बर्मा के अपनयन के लिए आप कौन से औजार का प्रयोग कीजिएगा, ठीक है। तो देखिए सर्किट से सुंडाकार जो सैंक बर्मा है इसके अपनयन यानी इसे निकालने के लिए आपको किसका प्रयोग करना पड़ेगा, तो ड्रिफ्ट का प्रयोग करना पड़ेगा। किसका, ड्रिफ्ट का। ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। अब देखिए गुनिया के कई प्रकार हैं। गुनिया, गुनिया जो होता है जो कि दीवार को सीधा उधा रखने में, मतलब कि सीधा जोड़ने में काम करता है। गुनिया निम्नलिखित में से किस में काम नहीं आता है, आपको ये बताना है। तो देखिए वो पृष्ठ की स्पष्टता नहीं जांच पाता है, वो 90 डिग्री पर रेखाएं अंकित कर सकता है, रेतित पृष्ठ की वर्णता की जांच करता है, कार्यखंड के पृष्ठों की समानता की जांच करता है, लेकिन पृष्ठों की सपाटता की जांच, कि पृष्ठ सपाट है कि नहीं है, तो नीचे वो पृष्ठ सपाट है कि नहीं उसकी वो जाँच नहीं कर पाता है, ठीक है। अड़तीस नंबर प्रश्न है, एक धातु पर दूसरी धातु के निक्षेपण की प्रक्रिया किस रूप में की जाती है, बताना है आपको। निक्षेपण की प्रक्रिया किस रूप में की जाएगी, तो वो की जाएगी विद्युत लेपन में। किस में की जाएगी, आपकी विद्युत लेपन में की जाएगी। आगे देखिए, किसी लैंप होल्डर को जमीन के स्तर से कम से कम कितनी ऊंचाई पर रखना चाहिए, तो जो लैंप होल्डर होगा उसे जमीन की ऊंचाई से कम से कम दो मीटर ऊंचा रखना चाहिए, ठीक है। दो मीटर ऊंचा कितना रखना चाहिए, दो मीटर ऊंचा। अब एक यहाँ पे दिया हुआ एक सेंटीमीटर का मीट्रिक तुल्यांक कितना होगा, एक का कितना हो जाएगा आपको बताना है। एक का कितना हो जाएगा आपका, एक का पच्चीस दशमलव चार एम एम होता है। कितना होता है, पच्चीस दशमलव चार मिलीमीटर होता है, एक यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है ना। आगे देखिए, अगला है निम्नलिखित में से किस कारणों में, मतलब निम्नलिखित कारणों में से किसी एक के कारण जोड़ों के ढीलेपन से बचने के लिए ब्रिटेनिया जोड़ शोल्डर अनिवार्य होता है। ब्रिटेनिया जोड़ का क्यों आप यूज करते हैं बताइए, तो वातावरण में परिवर्तन और कंपन के कारण इससे बचाने के लिए ब्रिटेनिया जोड़ का आप यूज करते हैं। वातावरण में कंपन हो गया, भूकंप आ गया, तो उससे उस पर इफेक्ट नहीं पड़ता है। ब्रिटेनिया जोड़ बहुत ही मजबूत ब्रिटेनिया जोड़ होता है, ठीक है। एक दूसरे के ऊपर नचा करके उसमें कसा जाता है, मतलब एक तरीके से उसमें लपेटा जाता है। इसका उपयोग आप ग्यारह हज़ार चार सौ चालीस वोल्ट के वायर जो जानते हैं जोड़ने में किया जाता है। अब टू पिन सॉकेट और पिन का पिन का तब उपयोग किया जाता है जब एसो सीरीज क्या हो जाता है बताइए। जब एसो सीरीज क्या हो जाता है, दोहरी इंसुलेटेड होता है, तब टू पिन और टू पिन सर्किट और पिन का उपयोग आप लोग यहाँ पे करिएगा। किसका कीजिएगा आप, दोहरी इंसुलेटेड जब हो जाएगा तब कीजिएगा, ठीक है। अब ट्राई स्क्वायर का विवरण क्या है, ट्राई स्क्वायर क्या है इसके बारे में आपको बताना है। तो ट्राई स्क्वायर बेसिकली क्या होता है, इसके ब्लेड के समापन सिरे से स्टॉक के आंतरिक आंतरिक जो है क्रिया तक की लंबाई को यहाँ पे लिया जाए, लिया गया है, ठीक है। उसको हम लोग क्या कहेंगे, ट्राई स्क्वायर कहेंगे। कहाँ से, ब्लेड के समापन जहाँ होता है वहाँ से, और स्टॉक के आंतरिक जो वहाँ से होता है और वहाँ तक की लंबाई के लिए किया जाता है। अब आगे देखिए, चपटी ठंडी छैनी का कर्तन धार को थोड़ा सा उन्नतदार बनाया जाता है। क्यों बनाया जाता है, कौन के बनाया जाता है, अब बताइए। अब क्यों बनाइएगा उसे, क्योंकि कर्तन में कम शक्ति लगे और इसकी धार जॉब में फंसे ना। इसकी धार क्या है, जॉब में फंसे ना, जिससे आपकी जॉब खराब ना हो। छैनी बनाई जाती है। छैनी किससे बनाई जाएगी, तो हम एक बार फिर से बता रहे हैं आपको, बार बार बता रहे हैं कि हाई कार्बन स्टील से कोई भी इक्विपमेंट बनाई जाती है, ठीक है। आप याद रखिएगा, हाई कार्बन स्टील यहाँ पे याद रखिएगा। छियालीस नंबर देखिए, हेक्सा ब्लेड के दांतों की सेटिंग करने का मुख्य कारण क्या है, तो हेक्सा ब्लेड के दांत को सेटिंग करते हैं तो धातु कर्तन में कोई घर्षण को घटाना होता है। क्या होता है, धातु घर्षण में मतलब घटाना होगा, धातु कर्तन में घर्षण को घटाना, हेक्सा ब्लेड की दांतों की सेटिंग कर दीजिएगा तो हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे सही है, ठीक है। आगे देखिए, आगे देखिए रेती बनाई जाती है। फिर वही बात है, रेती किससे बनाई जाएगी, रेती आपको किससे बनाई जाएगी, तो वो आपकी कास्ट स्टील अथवा विशेष टूल स्टील से बनाई जाती है। किससे रेती बनाई जाती है, कास्ट स्टील अथवा विशेष टूल स्टील से आपकी बनाई जाएगी, ठीक है। ऑप्शन नंबर सैंतालीस का क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। रेत की लंबाई नापी जाती है, तो रेत की लंबाई आप कैसे नापिएगा बताइए, रेत, रेती, सॉरी रेत नहीं है, रेती है। रेती की लंबाई कहाँ से नापिएगा, तो जो उसका छोर होगा और वहाँ से हिल तक की लंबाई को आपको नापना होगा रेती की, ठीक है। आगे देखते हैं, एल्युमिनियम के एक टुकड़े से रेती बनाना किस प्रकार की रेती, रेती जो है कट सबसे अधिक उपयुक्त होगा, किस प्रकार के रेती का सबसे अधिक उपयुक्त होगा ये आपको बताना है। तो वक्र कट अगर काटिएगा ना एल्युमिनियम के टुकड़े को तो उस तरीके का बहुत इफेक्टेड होगा। आगे देखिए, किसी नमूने की सतह के से उच्च जो है ना, उच्च एवं निम्न धब्बे की रेती से समान समान बनाना रेती की किस विधि में उपयोग करिएगा, मतलब रेती को किस विधि में आप उपयोग कीजिएगा, तो वक्र कट में आप यूज यूज कीजिएगा। किसमें, वक्र कट में यूज कीजिएगा, ठीक है। अब बताइए, लकड़ी के किसी हिस्से, किसी टुकड़े को रेती रेती करने के लिए आप किस प्रकार की रेती का चुनाव कीजिएगा। देखिए लकड़ी को घिसना है तो जब लकड़ी को घिसना होता है तो आप राफ्ट कट रेती का यूज करिएगा, ठीक है। किसका यूज कीजिएगा, राफ्ट कट रेती का यूज कीजिएगा। आगे देखिए, चौदह चौदह पॉइंट एक इंच, चौदह पॉइंट एक इंच वाले टेनन सौ को धारदार बनाने के लिए आवश्यक त्रिकोणीय रेती का आकार कितना लेना होगा। देखिए चौदह पॉइंट वाला है और पच्चीस इंच वाले टेनन सौ को आपको धारदार बनाना है तो उसके लिए आपको कितना लेना होगा, तो आपको पचहत्तर एम एम की रेती का आकार लेना होगा, पचहत्तर एम एम की आकृति वाली रेती लेनी होगी। अब देखिए चित्र में दिखाया गया है, ये चित्र रेती दिखाया गया है, इसमें एक्स चिन्ह बताना है किसको आपको डिनोट कर रहा है, तो आपको तो एक्स चिन्ह दिख ही नहीं रहा है इसमें कि एक्स चिन्ह है कहाँ, ठीक है। एक्स चिन्ह हम बताते हैं, एक्स चिन्ह आखिर है कहाँ है, आपको ये चीज़ हम बता रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे ध्यान से देखिए, आपको एक्स चिन्ह आपको दिख रहा होगा, इसमें एक्स क्या इंगित करता है, तो एक्स बताइए आपको क्या इंगित करेगा। यहाँ पे क्वेश्चन आपसे कुछ यूँ पूछा गया है, तो देखिए फिगर में तो क्लियर दिख नहीं रहा है, लेकिन इसमें से क्या बता रहा है, यहाँ पे एक्स, यहाँ पे एक्स है, ठीक है। ये वाला एक्स आपको दिख रहा है ना, यहाँ एक्स है, तो ये एक्स किसको डिनोट कर रहा है, यानी कि बेसिकली ये किसको डिनोट कर रहा है, तो ये किसको डिनोट करेगा, ये आपको डिनोट करेगा, ऑप्शन में देख लीजिए, ये आपको हिल को डिनोट करेगा। किसको डिनोट करेगा, हिल को डिनोट करेगा, ठीक है। तो फिगर से भी क्वेश्चन आपको एक नंबर पूछा जाता है। जिस चित्र के लिए रेती दी गई है उसका मान बताइए। देखिए जिस चित्र के लिए रेती दिया गया है इसका मान बताइए, इसको क्या कहेंगे, इसको क्या कहिएगा आप लोग, तो इसको हम डबल कट रेती कहेंगे, ठीक है। इधर सत्तर डिग्री का, इधर इक्यावन डिग्री का बनाया हुआ है, इसे डबल कट दिख रहे हैं, डबल कट है, इस तरीके से, इस तरीके से डबल कट किया गया है, तो डबल कट रेती आप देख करके भी बता सकते हैं। आगे देखिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि दांत की धारियाँ, इसको छोटा छोटा करते हैं, दांत की धारियाँ किस रेती की कट को निर्धारित करती है। देखिए फिर वही क्वेश्चन पूछ दिया ना, तो किसको निर्धारित करेगी, आपको बस इसको बताना है, तो डबल कट को निर्धारित करेंगे। किसको, डबल कट को निर्धारित करेंगे। Same question as it is पूछ दिया है। हेक्सा सौ ब्लेड बना होता है, बताइए हेक्सा सौ ब्लेड किसका बना होता है। देखिए ऑप्शन पढ़ने के बाद ही जवाब दीजिएगा, ऑप्शन ध्यान से पढ़ लीजिए, उसके बाद इसका आंसर हो जाएगा उच्च कार्बन स्टील या हाई स्पीड स्टील का बना होता है। किसका बना होता है आपका, हाई स्पीड स्टील का, उच्च कार्बन स्टील का नहीं, हाई स्पीड स्टील का आपका ये बना होता है, ठीक है। तो हेक्सा सौ किसका बना होता है, उच्च स्पीड का। इसमें थोड़ा सा भी टेढ़ कीजिएगा हेक्सा को तो टूट जाएगा, फट से टूट जाएगा, ठीक है। इसीलिए इसका उपयोग किया जाता है, चूँकि ये बहुत ही क्या होता है, मतलब कि उपयोगी होता है। हेक्सा सौ ब्लेड दो आसान जो है आसन दांतों के बीच की दूरी को कह, क्या कहते हैं, मतलब हेक्सा सौ ब्लेड के दो आसन दांतों के बीच की दूरी को क्या कहिएगा, ये बताना है। तो ब्लेड की पिच कहिएगा, क्या कहिएगा, ब्लेड की पिच कहिएगा उसे, क्या कहिएगा, ब्लेड की पिच, ऑप्शन नंबर बी। क्या होगा जबकि हेक्सा सौ की को कटिंग के दौरान हेक्सा सौ फ्रेम से अधिक सख्त कस दिया जाए, तो कस दीजिएगा तो क्या हो जाएगा, ब्लेड आपका क्या हो जाएगा, टूट जाएगा। क्या हो जाएगा, ब्लेड आपका टूट जाएगा। आगे देखिए, किसी हेक्सा सौ के दांत का आकार उसके पीच के सीधे संबंधित होता है। पीच का वातावरण कैसे किया जाता है, पीच का जो विवरण है आप कैसे कीजिएगा, तो पीच का विवरण कैसे कीजिएगा, तो 25 mm की प्रति लंबाई होनी चाहिए उसकी, इसी इसी यही इसका विवरण है। अब ये देखिए, धातु सीट को काटने के लिए हेक्सा सौ ब्लेड को किस कौन सा पिच उपयुक्त होगा, मतलब बताइए धातु सीट को आप काट रहे हैं तो कौन सा यहाँ पे उपयुक्त हो जाएगा आपके लिए, तो बत्तीस टीपीआई उपयोग में लिया जा सकता है। किसका, बत्तीस टीपीआई का। अब बताइए किसी स्टील डंडे को किसकी भांति प्रयोग नहीं करना चाहिए, बताना है आपको किसकी भांति, तो ना तो स्क्रू ड्राइवर की भांति आप स्टील डंडे को प्रयोग कीजिए, ना हथौड़े की, ना चाकू, यानी उपयुक्त में से सभी किसी के भांति आपको प्रयोग नहीं करना है। आगे देखिए, वायर गॉज को मापने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। वायर गॉज को मापने के लिए किस किसका इस्तेमाल किया जाएगा, तो वो किया जाएगा तार के व्यास का। किस, किसका, तार के व्यास का आपको यूज करना पड़ेगा। आप देखिए, सिरे के पास एक सिरे के पास से छोटे तार में केबल को काटने के लिए प्रयुक्त औजार का नाम बताइए, ठीक है। सिरे के पास जो है बताइए उसका नाम क्या हो जाएगा? तो उसका नाम हो जाएगा आपका कर्निक कटिंग प्लायर। क्या हो जाएगा उसका नाम? कर्निंग कटिंग प्लायर हो जाएगा। किसी भारी गौज पानी के पाइप की कटिंग के लिए निम्नलिखित में से कौन सा हेक्सा ब्लेड उपयुक्त होगा? बताइए, किसी भारी गौज पानी के पाइप की कटिंग करना है तो किस चीज़ का उपयोग कीजिएगा? तो एक एम एम के आ, किसका? एक एम एम के हेक्सा सौ ब्लेड का आप लोग यूज कर लीजिएगा। किसका? एक एम एम का कर लीजिएगा। ओके, आगे क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन सिक्सटी फाइव नंबर क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए, उस टूल का नाम बताइए जिसका प्रयोग वायर का हुक्स एवं लूप्स बनाने में किया जाता है। तो उसका नाम क्या हो जाएगा? उसका नाम आपका राउंड नोज प्लायर। जब वो हुक्स बनाने के लिए राउंड यानी गोलाकार नोज प्लायर का आप लोग यूज यहाँ पे करिएगा। आगे देखिए, फ्लैट नोज प्लायर निम्न में से कौन का मतलब कौन से मतलब उपलब्ध है फ्लैट नोज प्लायर? तो देखिए सब लोग कहाँ से कहाँ तक अवेलेबल है तो आपको बताना है यहाँ पे। सब जो है ना सौ एम एम का भी है, पचास, एक सौ पचास एम एम का, दो सौ एम एम का, यानी तीनों अवेलेबल होता है फ्लैट नोज प्लायर। ठीक है, सौ से शुरू होकर के आपका दो सौ तक जाता है सब। देखिए इसमें डेढ़ सौ से किसी में एक सौ, एक सौ कर दिया है तो वो गलत है आपका। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए सिक्सटी सेवन नंबर, नंबर है, ये फ्लैट नोज प्लायर का उद्देश्य क्या होता है? तो देखिए फ्लैट जो नोज प्लायर होता है इसका उद्देश्य क्या होता है? चौड़ी पतली प्लेट को पकड़ने के लिए इसका यूज आप लोग करते हैं फ्लैट नोज प्लायर का। ओके, सिक्सटी सेवन नंबर हो गया। सिक्सटी एट नंबर देखिए, किसी छोटे जॉब को काटने, मोड़ने, पकड़ने व कसने के लिए किस प्रकार के औजार का उपयोग आप लोग करिएगा? तो किसका कीजिएगा? कॉम्बिनेशन प्लायर का यूज कीजिएगा। किसका? कॉम्बिनेशन प्लायर का। अब दिए गए चित्र ये देखिए पिलास है ना, देहाती भाषा में पिलास कहते हैं। अब इसका जो है ना नाम क्या है बताना है। देहाती भाषा में तो इसे पिलास कहे, पिलास कहेंगे हम लोग, इसे तो जनरली पिलास के नाम से ही जानते हैं। और इसको क्या कहेंगे इसका, देखिए इसको आप लोग कहिएगा कॉम्बिनेशन प्लायर। इसे क्या कहिएगा? कॉम्बिनेशन प्लायर कहिएगा electrician की भाषा में। आप लोग electrician हैं तो कॉम्बिनेशन प्लायर इसे कहिएगा, या फिटर वाले भी इसे क्या कहिएगा? Electrician plier. पीवीसी ट्यूब धातु के पाइप और धातु की फ्रेम काटने के लिए किस इलेक्ट्रिकल उपकरण का इस्तेमाल करता है? बताइए किस इलेक्ट्रिकल उपकरण का इस्तेमाल करेगा, आपको बताना है। किसका? हेक्सासो का यूज कर लेगा। किसका? पीवीसी पाइप को काटने के लिए आपको किसका यूज करना पड़ेगा? हेक्सासो का। अब बताइए किसी हथौड़े का आकार किस पे निर्धारित होता है? तो हम बताए भी थे, ऐसा क्वेश्चन एक बार आ चुका है, हथौड़े के भार पर निर्भर करता है। किस पर निर्भर करेगा? हथौड़े की भार पर। अब हथौड़े को पकड़ने का सही तरीका क्या है, ये भी दोबारा पूछ दिया है। उसके जो है ना अंत में पकड़िए, हैंडल का किस कहाँ पर पकड़ना चाहिए? अंत में, हैंडल के अंत में पकड़ना चाहिए। दोबारा पूछ दिया ना हथौड़ा से, इजी जी सवाल होता है दोस्तों। अब बताइए किस प्रकार का यह हथौड़ा है? तो देखिए ये राउंड है कि नहीं है, ये पिन तरीके का दिख रहा है कि नहीं है, ये आपको पिन तरीके का दिख रहा है, तो पिन बॉल पिन हथौड़ा हो जाएगा। इसे क्या कहेंगे? बॉल पिन हथौड़ा। बॉल की तरह ये दिख रहा है, क्रॉस नहीं है, बॉल पिन हथौड़ा हो जाएगा। ट्राई स्क्वायर की परिशुद्धता क्या होती है? तो देखिए ट्राई स्क्वायर की जो परिशुद्धता होती है वो zero point zero zero two M M से दस एम एम इसकी लंबाई होती है। ठीक है, तो ट्राई स्क्वायर की zero point zero two two से दस एम एम तक होती है। आप लोग एक बार याद कर लीजिएगा इसे। ठीक है, बहुत ही छोटे स्थान व उच्च लीवरेज की आवश्यकता वाले स्थान नट्स को कसने के लिए किस प्रकार के स्पैनर का उपयोग किया जाता है, बताइए। किस प्रकार के स्पैनर का उपयोग करेंगे तो उसे हम रिंग स्पैनर कहेंगे। क्या कहेंगे उसे? रिंग स्पैनर कहेंगे दोस्तों। आगे देखिए, छोटे स्थान व उच्च लीवरेज की जरूरत वाले किस स्थान, किस प्रकार से स्पैनर का उपयोग करते हैं। देखिए छोटे स्थान पर यूज करना है ना, तो छोटे स्थान पर रिंग स्पैनर का आप लोग यूज कर लीजिए। किसका? रिंग स्पैनर का उपयोग कर लीजिए। अब बताइए, तंग स्थान व गहराई में किसी नट्स व बोल्ट को कसने या ढीला करने के लिए किस प्रकार के टूल्स का आप लोग यूज कीजिएगा, तो वो कीजिएगा सॉकेट यानी बॉक्स स्पैनर का यूज कीजिएगा, ठीक है, सॉकेट स्पैनर का यूज कीजिएगा। अब बताइए सब्सक्राइबर किसके बने होते हैं, यानी कि सब्सक्राइब किसके बर्स किसके बने होते हैं आपको बताना है। ये यूट्यूब वाला सब्सक्राइबर नहीं है, ठीक है, ये सब्सक्राइबर किसके बने होते हैं आपको ये जवाब देना है। ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है माइल्ड स्टील, उच्च कार्बन स्टील, पीतल या कास्ट आयरन का किसका बना हुआ होता है, तो वो उच्च हाई कार्बन स्टील का बना होता हुआ होता है। ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा। लकड़ी के सामान में छोटे छिद्र करने के लिए जिस औजार का इस्तेमाल होता है उसका नाम बताइए, तो किसका इस्तेमाल होता है, तो ब्रेडाउल का इस्तेमाल होता है। किसका होता है? ब्रेडाउल का इस्तेमाल होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, राउंड टूल के बने होते हैं, राउंड टूल किसके बने होते हैं बताइए। एटी नंबर प्रश्न है, ये सेवेंटी नंबर बता दिए, सेवेंटी नाइन नंबर वो आ, किसका बना होता है, ब्रेडाउल का। एटी नंबर देखिए, राउंड टूल किसके बने होते हैं बताना है आपको। तो राउंड टूल किसके बने होंगे, तो राउंड टूल आपके कार्बन स्टील के बने होंगे। किसके? Carbon steel, option number B सही हो जाएगा। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखें। अगला क्वेश्चन देखिए, 81 नंबर प्रश्न है आपके सामने, किसी इंजीनियर की वाइस, वाइस का आकार कैसा होता है। देखिए किसी इंजीनियर की वाइस का आकार कैसा होगा आपको यहाँ पे बताना है। ध्यान से देखते चलिए, किसी इंजीनियर की वाइस का आकार कैसा हो जाएगा, तो आपका हो जाएगा, आपका कितना कैसा हो जाएगा, जबरों की चौड़ाई हो जाएगा। कैसा हो जाएगा, जबरों की चौड़ाई के बराबर हो जाएगा, ठीक है। वाइस का आकार कैसा होगा, जबरों की चौड़ाई के बराबर। 81 का क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। आगे देखिए 82 है आपके सामने, फोर फोल्ड्स वुड रूलर, मतलब उसका आकार क्या होता है। देखिए four fold, four fold wood ruler का आकार कैसा होता है, तो आपका होता है 600 एम एम होता है। कैसा होता है, 600 एम एम होता है। ज़मीन पर भारी भार खींचने के लिए किस प्रकार के लिफ्ट का इस्तेमाल करिएगा, तो भा, भारी भार खींचने के लिए किस प्रकार के लिफ्ट का इस्तेमाल कीजिएगा, तो वो कीजिएगा विन चेज का इस्तेमाल कीजिएगा। किसका, विन चेज नामक आपको लिफ्ट का यूज करना पड़ेगा। आगे देखते हैं, वह कौन सा कार्य है जिसके लिए फ्लैट कोल्ड चीजल का उपयोग नहीं किया जाता है, बताइए कौन सा कार्य है जिसके लिए फ्लैट कोल्ड चीजल का उपयोग आप लोग नहीं कर सकते हैं, तो वो हो जाएगा जॉब्स के कोने को वर्गाकार करने के लिए फ्लैट का आप यूज नहीं कर सकते हैं, ठीक है, उसके लिए आपको त्रिभुजाकार लेना पड़ेगा। आगे देखिए, कोने को वर्गाकार बनाने के लिए आप किस प्रकार की रेती का यूज कीजिएगा साहब, बताइए किस प्रकार की रेती का यूज कीजिएगा, तो डायमंड पॉइंट रेती का आप लोग यूज करना होगा। कोने को वर्गाकार बनाना है तो डायमंड पॉइंट रेती का आपको यूज करना पड़ेगा। अब बताइए, स्क्रू ड्राइवर का ब्लेड जिस द्रव से बना होता है उसका नाम बताइए। जो स्क्रू ड्राइवर होता है किसका बना हुआ होता है, तो वो हार्ड हार्डेंट एवं टेम्पर्ड सॉफ्ट स्टील का बना होता है। किसका बना होता है, हार्डेंट एवं टेम्पर्ड सॉफ्ट स्टील का। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका, ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, ठीक है।
Option number sorry option number क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, ठीक है, नहीं सॉरी ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, कार्बन स्टील वहाँ पे होगा, ठीक है। हार्डेंट एवं टेम्पर कार्बन स्टील का, सॉफ्ट का नहीं बनता है, ये कार्बन का बन जाता है, ठीक है, सॉफ्ट नहीं होगा, कार्बन होगा, सॉफ्ट होगा तो टूट जाएगा ना स्क्रू, कार्बन का बना होगा, कार्बन किसी चीज़ में मिलाकर उसको मजबूती दी जाती है, मजबूती प्रदान की जाती है। electrician द्वारा किस प्रकार के स्क्रू ड्राइवर का इस्तेमाल होता है बताइए। electrician किस प्रकार के स्क्रू ड्राइवर का यूज करता है, तो वो लाइट ड्यूटी स्क्रू ड्राइवर का यूज करता है जनरली वो, ठीक है। देखिए नीचे दिया गया स्क्रू ड्राइवर मतलब कौन सा है बताना है आपको। 88 नंबर में देखिए किस प्रकार का है, तो लाइट ड्यूटी जो है स्क्रू ड्राइवर है, ये सभी electrician के पास होना अनिवार्य है। अब बताइए नीचे दिए गए टूल का नाम क्या है, कुछ इस तरीके का टूल है, ये टूल क्या है बताना है आपको। तो ये टूल, टूल क्या है, तो होलो पंच है, इसको क्या कहेंगे, होलो पंच कहेंगे। क्या कहेंगे, ये होलो पंच है आपके सामने, ठीक है। आगे देखिए अगला यहाँ चित्र दिया गया है, ध्यान से देखिएगा। अब बताना है केबल को छीलने के लिए चाकू के ब्लेड को, ब्लेड को रखने के लिए कौन से चित्र का सही उपयोग है। देखिए कौन सा हो जाएगा, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, चारों चित्र दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, दिख रहा है, अब दिख रहा है, ठीक है। ध्यान से देखिए कौन सा हो जाएगा आपका, यहाँ पे आपका हो जाएगा इस तरीके का रखना होगा ऑप्शन नंबर डी, जो कि 45 डिग्री <coughs> और 20 डिग्री के बीच में हो, 45 डिग्री एवं 20 डिग्री के बीच में हो, इसको रखना होगा। एस डब्ल्यू जी का विस्तारित नाम क्या है बताइए, स्टैंडर्ड वायर गेज होता है। एस डब्ल्यू जी का पूरा नाम क्या होता है, standard wire gauge. Option number क्या हो जाएगा, स्टैंडर्ड वायर गेज, इस सिंपल वाला ही नहीं होगा, स्टैंडर्ड वाला होगा, ठीक है। इक्यानवे का सी। ए डब्ल्यू जी का फुल फॉर्म क्या होता है बताइए। ए डब्ल्यू जी को हम लोग किस रूप में जानते हैं, तो अमेरिकन वायर गेज, ए से अमेरिकन और डब्ल्यू से वायर, जी से गेज, ठीक है, अमेरिकन वायर गेज। आगे देखिए थ्री एस डब्ल्यू जी का व्यास, तुल्यांकी व्यास क्या होता है, तुल्यांकी मान क्या होता है। देखिए तीन जो होता है एस डब्ल्यू जी का जो मान, तुल्यांकी मान होता है वो छः दशमलव चार जीरो जीरो आठ होता है। क्लियर, याद भी रखते चलिएगा आप लोग, कुछ कुछ पॉइंट को आपको दिमाग में रखना पड़ेगा, याद नहीं करिए दिमाग में रखिए। पाँच एम्पियर की एक सर्किट दर के लिए सही टीन के टीन तांबे के तार का आकार कितना होगा। देखिए तो ये क्या हो जाएगा, कितना हो जाएगा आपका, तो पैंतीस एस डब्ल्यू जी हो जाएगा, ठीक है। पाँच एम्पियर की एक सर्किट है, इसके लिए सही टीम के तार, सही टीन के तार का आपको पैंतीस एस डब्ल्यू जी आकार वाला लेना पड़ेगा। आगे देखिए two S D, two S W G के तार के व्यास की किसके बराबर होगा, तो तीन वाला किसके बराबर था, छः पॉइंट समथिंग के बराबर था कि नहीं था, तो टू वाला किसके बराबर हो जाएगा, सात पॉइंट जीरो वन एम एम के बराबर हो जाएगा। देखिए तीन वाला कितना था, तीन वाला एस डब्ल्यू जी छः दशमलव चार जीरो जीरो आठ के बराबर था, और ये दो वाला कितना हो जाएगा, दो वाला आपका कहाँ चला गया, दो वाला आपका सात दशमलव जीरो एक हो जाएगा, ठीक है, कितना हो जाएगा, सात दशमलव जीरो। आगे देखें अगला क्वेश्चन आपके सामने है, किसका उपयोग करके तार के गेज को आप लोग माप सकते हैं, किसका उपयोग करके माप सकते हैं, तो आप लोग माप सकते हैं माइक्रोमीटर का उपयोग करके। क्लियर। पदार्थ देखिए, पदार्थ मृदु होने के कारण विकृत हो जाने की वजह से एस डब्ल्यू जी के इस्तेमाल के लिए वायर गेज नहीं मापा जा सकता है। मतलब किसके लिए नहीं मापा जा सकता है, तो एल्युमिनियम के लिए, ठीक है, आपका aluminium is the right answer है। इनमें से कौन सा टूल कंडक्टर वायर के आकार को मापने के लिए इस्तेमाल में किया जाता है, तो कौन सा टूल कंडक्टर हो जाएगा, तो वो हो जाएगा एस डब्ल्यू जी।
ठीक है, एच डब्ल्यू जी का आप लोग यूज कर लीजिएगा। वायर गेज जो है प्लेट का आकार क्या है, देखिए वायर गेज प्लेट का आकार क्या होता है आपको बताना है, तो क्या होता है, गोलाकार होता है। कितना कैसा होता है, गोलाकार। अगला देखिए, इलेक्ट्रिक टेस्टर के किस प्रकार के बल्ब का प्रयोग किया जाता है, तो इलेक्ट्रिक जो टेस्टर होता है उसमें आप लोग हैं नियॉन के बल्ब का यूज करते हैं, जो छोटा वाला नहीं देखते जो ऊपर से उंगली डालने पर भक से पता चल जाता है कि लाइन आ रहा है कि नहीं। अगला देखिए, इनमें से बिजली के टूल का बहुत कम जगह पे में स्क्रू लगाने के लिए उपयोग किया जाता है, किसका उपयोग किया जाता है बताइए, तो वो हो जाएगा लॉन्ग नोज प्लायर का। किसका, लॉन्ग नोज प्लायर का बहुत कम आप लोग बहुत कम जगह आप यूज करते हैं। 101 का क्या हो जाएगा, 101 का आपका बी, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। आगे देखिए, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से हैमर का कौन सा नहीं है, मतलब कौन सा भाग हैमर का नहीं है, मतलब कौन सा भाग है नहीं, नहीं पूछ रहा है, है पूछ रहा है। तो देखिए चीक भी होता है, आई होल भी होता है जो छेद वाला होता है, हैंडल तो जानबे करते जिससे पकड़ा जाता है, चीक जो होता है उसके साइड में जो गाल होता है ना, मतलब चौड़ा सा होता है, वो सब, यानी ये सभी हो जाएंगे। आगे देखिए, कील को ठोकने के लिए कौन से टूल का इस्तेमाल किया जाता है, देखिए कील को ठोकने के लिए आप हथौड़े का यूज कीजिएगा, किसका यूज कीजिएगा, हथौड़े का। आगे देखिए अगला प्रश्न, इजी इजी प्रश्न पूछा ही जाता है दोस्त, इसलिए लोड लेने की जरूरत नहीं है। मैलेट का इस्तेमाल किसके लिए होता है, तो बिजली के तार को जोड़ने के लिए नहीं, लकड़ी के कार्य करने के लिए नहीं, बिजली के बोर्ड को स्क्रू से निकालने और कसने के लिए नहीं, पीवीसी धातु पाइप और धातु की फ्रेम काटने के लिए। तो क्या हो जाएगा 104 का, सॉरी लकड़ी के कार्य, लकड़ी के लिए, लकड़ी के कार्य के लिए ना होगा, एक सेकेंड रुक जाइए। तो मैलेट का इस्तेमाल किसके का लिए होता है, तो लकड़ी के कार्य के लिए आप मैलेट का इस्तेमाल करिएगा, ठीक है। पीवीसी बोर्ड के लिए नहीं कीजिएगा, बिजली के बोर्ड के लिए नहीं कीजिएगा, पीवीसी धातु के पाइप और धातु को फ्रेम काटने के लिए नहीं, काटने के लिए थोड़ा ना करते हैं, ठीक है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं अगला प्रश्न है, 105 नंबर प्रश्न आपके सामने है कि एल्युमिनियम चालक पर सोल्डरिंग के रूप में लंग्स के को संयुक्त करने के लिए निम्नलिखित में से कौन से टूल उपयोग करना मुश्किल होगा, तो किसको उपयोग कीजिएगा तो मुश्किल आपको आ सकती है, तो क्रिम्पिंग टूल का आप यूज वहाँ पे नहीं करिएगा, ठीक है, क्रिम्पिंग टूल का उपयोग मुश्किल हो जाएगा। अब हथौड़ा मूलतः एक किसका प्रवर्तक है, तो बल का है, ऊर्जा का है, शक्ति का है, ये कार्य का है, किसका प्रवर्तक है, तो हथौड़ा जो मूलतः किसका प्रवर्तक हो जाएगा, वो बल। हथौड़ा क्या लगाता है, बल लगाता है, ठीक है। अब बताइए एक नियॉन परिपथ टेस्टर सामान्यतः किस टेस्ट के लिए उपयोग कीजिएगा, एक नियॉन परिपथ वाला टेस्टर को आप किस किस किसके लिए यूज कीजिएगा, तो कला के लिए यूज कीजिएगा, ठीक है, कला टेस्ट के लिए, कला टेस्ट के लिए प्रयोग किया जाता है। अब बताइए निम्नलिखित में से किसे काटने के लिए सबसे अधिक गर्म कठोर कठोरता होती है, किसे काटने के लिए हो जाएगी, तो आपकी हो जाएगी सिरेमिक। किससे काटने के लिए, सिरेमिक को काटने के लिए। आगे देखिए एस डब्ल्यू जी बाईस वायर एम एम में सामान्य व्यास होता है, क्या होता है बताना है आप लोगों को, तो क्या होता है जीरो दशमलव सात एक एक होता है व्यास, ठीक है। आगे देखते हैं रैक एक हैंड टूल है, क्या है, रैक एक हैंड टूल है, इसका उपयोग किसके लिए किया जाएगा, देखिए हैंड टूल का उपयोग आप किसके लिए करते हैं, तो करते हैं आउटडोर उपयोग के लिए, एक झाड़ू के रूप में करेंगे, ठीक है, किसमें करेंगे, आउटडोर उपयोग के लिए एक झाड़ू के रूप में करेंगे।
आगे चलें, अगला प्रश्न आपके सामने है, 110 नंबर प्रश्न है, छोटा कर देते हैं इसको। 110 नंबर प्रश्न आपके सामने यहाँ पे है, एस डब्ल्यू जी किसको मापने के लिए प्रयोग किया जाता है? एस डब्ल्यू जी किससे मापने के लिए? स्टैंडर्ड वायर गेज किसे मापने के लिए प्रयोग में करेंगे दोस्त बताइए? तो उसे हम कहेंगे व्यास मापने के लिए करते हैं। अब बताइए निम्न में से किस तार के उच्च धारा वहन होती है? किस तार से उच्च धारा वहन होगी? तो 18 एस डब्ल्यू जी से उच्च धारा वहन हो जाएगी, ठीक है। ऑप्शन के अकॉर्डिंग सबसे जो छोटा रहेगा वही आपका उच्च धारा वहन कर लेगा, क्लियर है। अब 113 नंबर चलिए, 113 नंबर प्रश्न आप लोग देखिए, एस टी व एल टी लाइन पर किस काम करने में electrician के पास होना चाहिए? मतलब कौन से काम करने का electrician के पास प्रमाण? आधार कार्ड तो वो तो कंपलसरी नहीं है, राशन कार्ड भी कंपलसरी नहीं है, ड्राइविंग लाइसेंस, वायरमैन का प्रमाण पत्र जिसे electrician I T I जिसे हम कहते हैं, ये प्रमाण पत्र रहना चाहिए, ठीक है। आगे देखिए, बहुत बहुत बड़े वृत्त को मापने के लिए कौन सा कंपास का यूज कीजिएगा? तो बहुत बड़ा वृत्त को मापने के लिए आप किसे कहीं प्रयोग कीजिएगा? तो आप लोग है बीम का प्रयोग कीजिएगा। किसे? बीम का प्रयोग कीजिएगा। किसे? बीम का प्रयोग। अब बताइए I S O A series के अनुसार आकार जो है पाँच सौ चौरानवे गुने आठ सौ इकतालीस, पाँच सौ चौरानवे गुने आठ सौ इकतालीस वाली सीट को ए वन सीट कहेंगे। क्या कहेंगे? A one sheet. Option number क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, ठीक है। वहीं पे ग्यारह सौ नवासी गुने आठ सौ इकतालीस रहता तो क्या कहते? ए जीरो। वहीं पे आठ सौ इकतालीस गुने पाँच सौ चौरानवे यहाँ पे दिया हुआ है तो ए टू हो, ए वन हो जाएगा। ए टू का क्या हो जाएगा? वहीं पे पाँच सौ चौरानवे गुने चार सौ बीस ए टू का हो जाएगा, और चार सौ बीस गुने दो सौ संतानवे ए थ्री का हो जाएगा, उसके बाद दो सौ संतानवे गुने दो सौ दस और ए ए फोर का हो जाएगा, ठीक है। पांच प्रकार से हम सीट को माप सकते हैं, क्लियर है। किसी वीडियो में हम बता देंगे, इस पर चर्चा कर देंगे। 116 नंबर प्रश्न आपके सामने है, फ्रेंच वर्क किसके चित्रा चित्रांकन से बना होता है? ठीक है, तो बताइए किसके चित्रांकन से बना हुआ होगा? तो अनियमित आकृतियों के चित्रांकन से बना हुआ होता है। अब बताइए पावर हेक्सा ब्लेड की मोटाई कितनी होती है? जो पावर हेक्सा ब्लेड होती है उसकी मोटाई होती है एक दशमलव दो सेंटीमीटर से दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर पर, ठीक है ना। एक दशमलव दो सात सेंटीमीटर से दो दशमलव पाँच चार सेंटीमीटर, एक दशमलव दो आठ भी ऑप्शन में दिया हुआ है, इसलिए आप जो है एग्जैक्ट बताना है आपको, क्लियर। आगे चलें, अगला क्वेश्चन आपके सामने अट्ठारह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण एक electrician के टूल किट में पाया जाना चाहिए? मतलब हमेशा रहना चाहिए। स्क्रू ड्राइवर तो रहना चाहिए, ठीक है, कौन सा रहना चाहिए? स्क्रू ड्राइवर ही रहना चाहिए, कुछ रहे चाहे ना रहे स्क्रू ड्राइवर ही उसको के पास रहना चाहिए। गोल छिद्र के परिसंस्करण हेतु किस उपकरण का प्रयोग आपको करना पड़ेगा? किसका प्रयोग करना पड़ेगा? तो अर्धगोलाकार रेती का प्रयोग करना पड़ेगा। किसका प्रयोग करना पड़ेगा? अर्धगोलाकार रेती का। अब बताइए लकड़ी के पंग लेखों पर छोटे छेद के लिए किस उपकरण का आपको प्रयोग करना पड़ेगा? तो लकड़ी के पे किसका प्रयोग करना पड़ेगा? तो ब्रेड ब्रेडाउल का करना पड़ेगा, ठीक है, ब्रेडाउल का। लकड़ी के लेखों पर छोटे छिद्र के लिए ब्रेडाउल का आपको यूज करना पड़ेगा, ठीक है। आगे चलते हैं, कठोर तारों को काटने के लिए कौन से प्लस जो है प्लस pliers जो है क्या है इसमें दिया हुआ सर्वाधिक उपयुक्त होगा, कौन सा होगा यहाँ पे आपको बताना है। तो वो हो जाएगा आपका विकर्ण यानी डायगोनल पर कटर हो जाएगा। डायगोनल कटर यहाँ पे कठोर तार को काटने के लिए यूज में ला सकते हैं आप लोग, ठीक है। अगला क्वेश्चन है एक सौ बाईस नंबर प्रश्न आपके सामने है कि दी गई आकृति में कौन सी रेती है, किस प्रकार की रेती है, पहचान करना है। तो देखिए इस तरीके का प्रश्न आपको IT में पूछा जाता है, तो इसमें भी ध्यान से देखिए किस प्रकार की रेती हो जाएंगी, तो वो डबल कट वाली रेती हो जाएंगी। कैसी? डबल कट वाली आपकी रेती हो जाएंगी। ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा। 123 नंबर प्रश्न है आपके सामने, देखिए डबल कट लगा भी हुआ है। किसी वृत्ताकार छिद्र को परिष्कृत करने के लिए किस उदाहरण का उपयोग आप लोग करेंगे, किसे करेंगे? तो अर्धगोलाकार रेती का उपयोग करेंगे, ठीक है। वृत्ताकार छिद्र को परिष्कृत करना है तो उसे अर्धगोलाकार रेती चाहिए। ये देखिए इस तरीके का रेती भी मेरे पास तो था, आपके पास है कि नहीं है आप बताइए, आपके पास है या नहीं? इस तरीके का रेती देखें हैं कि नहीं देखें आप लोग? I hope देखे भी होइएगा। इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं रैम्प्स, रैस्प, क्या कहते हैं? रैप्स कट फाइल कहेंगे। देखिए कुछ इस तरीके का कट लगा हुआ है, सब में देखिए इस तरीके का कट लगा हुआ है, तो इसे रैप्स, रैस्प कट फाइल कहेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि, कि यहाँ पे देखिए प्रयुक्त जो है वस्तु को पकड़ने के लिए आ, कौन से सबसे आ, कौन से प्लायर का सबसे उपयुक्त करना होगा। देखिए वस्तु को पकड़ने के लिए किसका आप लोग उपयोग कीजिएगा, तो नोज प्लायर का उपयोग कीजिएगा, ठीक है, सबसे उपयोगी नोज प्लायर हो जाएगा। देखिए I hope आपको ये एक सौ पच्चीसों क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। ये हैंड टूल्स का ये चैप्टर नंबर दो है, ये हैंड टूल्स है electrician hand tool E H T है, E H T chapter number दो है। इससे 125 क्वेश्चन बने थे, 125 नंबर को 125 क्वेश्चन विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए थे। ये सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं, आप लोग अगर इसे अच्छे से कर लीजिएगा तो एग्जाम में एक भी क्वेश्चन आपका यहाँ से नहीं छूटेगा, ठीक है। कभी-कभी वो सीट वाला भी पूछ देता है, कभी-कभी रेती वाला में, ये सारे क्वेश्चन हथौड़े से सबसे पूछता है। ये बहुत ही बेसिक चीज़ है, इसीलिए पढ़ लीजिए। इसका पीडीएफ हम टेलीग्राम पे डाल देंगे, टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जुड़ जाइए। दीपक मैथ्स ऑफिशियल आप सर्च कीजिएगा, टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में। तो नेक्स्ट टॉपिक हम लोग का रहेगा, तीसरा चैप्टर रहेगा कौन, विद्युत का आधारभूत ज्ञान, यानी बेसिक नॉलेज ऑफ इलेक्ट्रिसिटी को हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे, ठीक है। इसलिए आप लोग रेगुलर कर रहिए, ठीक है। एक दिन हम लोग थ्योरी करेंगे, एक दिन कंप्लीट थ्योरी पढ़ेंगे और एक दिन कंप्लीट उसका डिस्कशन कर लेंगे, ठीक है। टोटल चालीस दिन हम लोग को लगने वाला है ट्रेड को पढ़ने में, ठीक है। चालीस दिन में हम लोग इसका कंप्लीट ट्रेड अपना खत्म कर लेंगे, क्लियर है। तो आप लोग जो है चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी इसे कर लीजिएगा, अपने दोस्तों में इसे लाइक शेयर सब कुछ करवा दीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना और अपने परिवार का ख्याल रखिए, बड़ों का सम्मान कीजिए, छोटों से प्यार कीजिए, अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से विकसित कीजिए कि महिलाएं आपके साथ सुरक्षित महसूस करें। जय हिंद।